स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है कि ये body which is initially at rest, एक बॉडी है जो शुरुआत में रेस्ट पे है और कितना हाइट पे है, R above the surface of earth. तो मान लो हम पहले अर्थ बना लेते हैं, ठीक है, ये अर्थ हो गया और इस अर्थ का जो radius है मान लो कि आ, वो है आर, तो ये अर्थ का radius, अर्थ का radius R है और इससे और आर ऊपर जाने के बाद एक बॉडी है, मतलब फाइनली टू आर पे है। तो ये बॉडी रेस्ट पे था, इनिशियल velocity इसका जीरो है और इसको यहाँ से छोड़ दिया गया। तो अब जाहिर सा बात है कि अर्थ की ग्रेविटी की वजह से ये इसके सरफेस की तरफ बढ़ेगा और यहाँ पहुँच जाएगा। तो पूछ रहा है कि यहाँ पहुँचने के बाद इसका स्पीड कितना होगा। तो तुमको ज़्यादा यहाँ दिमाग नहीं लगाना, बस सिंपल मेथड यूज करना है और कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी या कंजर्वेशन ऑफ टोटल एनर्जी करना है। तो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी हम यहाँ पे करेंगे, थोड़ा सा हम लोग एजम्पशन लेंगे कि जो भी frictional forces, air resistance, viscous forces, ये सब नेग्लेक्ट करते हुए टोटल एनर्जी इज कंजर्व्ड। तो टोटल एनर्जी ए पे देख लेंगे और फिर देख लेंगे टोटल एनर्जी एट बी। ठीक, तो देखो ए पर जो टोटल एनर्जी होगा वो तो काइनेटिक तो होगा नहीं, केवल हाइट है तो पोटेंशियल होगा। कितना सेंटर से ऊपर है, टू आर, तो माइनस जी, इसका मास स्मॉल एम, इसका मास कैपिटल एम, तो minus G M one M two by height कितना है इसका सेंटर से, टू आर. और कोई एनर्जी यहाँ पर है अभी फ़िलहाल नहीं है, इक्वल टू। अब देखो जब ये सरफेस पे पहुँचेगा तो काइनेटिक एनर्जी तो इसके पास आ ही जाएगा velocity बढ़ने की वजह से, साथ ही साथ सरफेस पर जो हाइट है सेंटर से वो आर है, तो पोटेंशियल एनर्जी भी इसके पास रहेगा G M M by R. ठीक है, यहाँ से हमको वी निकालना है, तो ये स्मॉल एम तो कट जाएगा, इसको हटा दो, ये हो जाएगा minus G M by two R, ये हो जाएगा वी स्क्वायर बाई टू, ये हो जाएगा minus G M by R, इसको उधर भेज दो, तो ये हो जाएगा V square by two equal to minus G M by two R अपनी जगह पे है और ये उधर जाके प्लस हो गया। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा कनेक्शन प्रॉब्लम, ठीक है आ गया। तो ठीक है, <laughs> तो यहाँ पे हम लोग जहाँ तक लिखे थे, हाँ तो हम लोग कहाँ तक लिखे थे, हम लोग लिखे थे कि V square by two equal to minus G M one M two by two R था और ये उधर जाके प्लस हो गया तो ये कट चुका था, सॉरी, तो जी एम बाई आर इतना आ गया था। ठीक है, इसके पहले का उसमें देख लेना, तो वी थोड़ा बीच में कट गया था इस वजह से वो मिट गया। So V square equal to आ जाएगा, यहाँ से G M by R common ले लो तो ये आ जाएगा माइनस वन बाई टू और यहाँ पे प्लस वन। अब इसके आगे जाएंगे तो V square by two equal to हो जाएगा One minus one by two, one by two बचेगा, so G M by two R. अब यहाँ से देखो टू तो कट गया, तो फाइनली we मेरा आ चुका है v equal to root under G M by R. अब बोलोगे सर ऑप्शन मैच नहीं हुआ, तो देखो एक फार्मूला होता है G equal to G M by R square. यहाँ पे तुम क्या करोगे, जी एम की जगह पर लिख दो जी आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से ये आ जाएगा G R square upon R, एक आर कट जाएगा, तो फाइनल आंसर मेरा आ जाएगा v equal to root under G R, option number B इसमें सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को बनाना, तो उम्मीद आप समझ गए होंगे। Thank you so much for watching.